विंडर आती आपकी नेल्स की पॉब्लम शुरू हो जाती है और आपके नेल्स बहुत ज़दी टूट जाते हैं या फिर उनकी ग्रोथ अच्छी नहीं है डल और डैमिज दिखाई देते हैं तो आज का वीडियो उन सब लोगों के लिए बहुत इंपॉर्ट आपको बताते हैं कि नेल्स केर करने का सबसे आसान तरीका क्या हो सकता है सबसे पहले हमें अपनी नेल्स की केर करने के लिए वीक में दो बार हमें रात को थोड़ी सी क्रीम और थोड़ा सा स्क्रब लेके श्पेशली नेल की अच्छी मसाज करनी चाहिए एक मिट जब मसाज करने के बाद हम किसी वेर टीशू से अच्छे से अपने हाथों को साफ कर लेंगे इसके बाद हमें एक आयल तयार करना है अपने नेल्स पे डेली रात को लगाने के लिए आपको लेना है एक चम्मच औरगेनिक नारियल ओयल एक चम्मच बादाम रोगन और एक आपको लेना है विटामिन E का कैपसूल इन तीनों के बारे में जितना कहूंगी उतना इंकाम है यह हमारी ग्रोथ को बढ़ाते हैं डेमिज को कम करते हैं तो यह बहुत सारी प्रॉब् यह बहुत सब्सक्निटेगर यह तो इस एक बाद को पूरे हाथों में इसको मिक्स कर लोगे और इसके बाद आप सो जाओगे आप सुबह देखोगे कि आपकी नेल्स की ग्रोथ अच्छी होगई है आपके नेल्स का डैमिज कम हो गया आपके नेल्स स्ट्रॉंग होगए है और इनकी recovery भी पूरी हो रही है यानि आप जो आपके नियल्स में जो problems थी वो भी खतम हो रही है यह process अब जब 2-3 दिन तक लगातार करोगे तो आप देखोगे कि आपकी नियल्स की growth कितनी अच्छी हो गई है और 2-3 दिन यूज़ करने के बाद आप मुझे comments करके जिरूर बताना कि आपको इस टॉनिक से कितना फायदा हुआ और अगर अभी तक आपने मेरे चनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चनल को subscribe कर लोता है कि अच्छी वीडियो जो कि result full होती है आपको देखने को मिल सके और पास में है बेल आइकन उसे दवाना मत बूलना thank you for watching